सो हे गाइस यार, आप सभी में से कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा होगा कि जैसे ही आप लोग यूपीआई पिन डालते हैं बैलेंस इंक्वायरी करने के लिए फ़ोनपे के ज़रिए, तो आप लोग के सामने ये लिख करके चला आता है unable to load account balance, और नीचे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखता है, चाहे जो भी आपका बैंक होगा उस बैंक का यहाँ पर नाम लिखता होगा। इसके बाद नीचे something went wrong please try again later ये लिख करके आता होगा, नीचे लिखता होगा री इंटर भीम यूपीआई पिन। इसके बाद फिर से दोबारा अगर आप लोग पिन इंटर करते होंगे फिर भी यही प्रॉब्लम आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा होगा। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो और इसका एग्जैक्ट सोल्यूशन क्या है। यूट्यूब पर तो वैसे आप लोग को बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन इस वीडियो में आप, मैं आप लोग को कुछ डिफरेंट और नया चीज़ और सही चीज़ बताने वाला हूँ, जिससे आप लोगों को और भी वीडियो को सर्च ना करना पड़े। तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है something went wrong please try again later, and लिखा हुआ है unable to load account balance. तो देखिए यहाँ पर ये प्रॉब्लम देखिए फ़ोन पे से बिल्कुल भी नहीं है। जी हाँ, आप लोगों को लगता होगा कि मेरे फ़ोन पे में ये प्रॉब्लम होगा, ठीक है, और मैं अपडेट कर लूँगा, या फिर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग कि आप लोग को बताते हैं कि फ़ोन पे अपने गूगल प्ले स्टोर में जा कर के अपडेट, अपडेट कर लीजिए, या फिर मतलब कैसे मेमोरी क्लियर कर लीजिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें लोग बताते हैं, ठीक है, और आप लोग वैसा ही करते भी हो, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा अपडेटेड है, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा था। मैंने देखिए स्क्रीनशॉट लिया है, ठीक है, ये प्रॉब्लम मुझे कल आ रहा था, इसलिए मैं बता रहा हूँ करीबन दो तीन दिन से मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा था, ठीक है, लेकिन ये प्रॉब्लम फिक्स हो गया है। तो मैं यही बता रहा हूँ कि मैंने क्या किया। तो देखिए फ़ोन पे में ये जब प्रॉब्लम आ रहा था तो मैंने यूट्यूब पर मैंने भी काफ़ी ज़्यादा वीडियो सर्च किया, जैसा कि आप लोग सर्च कर रहे हो, लेकिन यहाँ पर मुझे कोई भी एग्जैक्ट सोल्यूशन नहीं दिया। सब लोग यही बोल रहे थे कि अपडेट करो, कैसे मेमोरी क्लियर करो, ठीक है, लेकिन मैंने वो सब किया। लेकिन आप लोगों को एक्चुअली मैं बता दूं कि यहाँ पर अपडेट करने से, कैसे मेमोरी, मेमोरी क्लियर करने से ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपका प्रॉब्लम ख़त्म होगा, ठीक है। क्योंकि देखो ये जो प्रॉब्लम है ये बैंक के सर्वर से है, ठीक है, ना कि आपके फ़ोन पे से, ठीक है, ना ही आपके स्मार्टफोन से, ठीक है। ये देखिए बैंक के सर्वर से है, दिक्कत है, इशू है, ठीक है। जब आपके बैंक का सर्वर ठीक हो जाएगा, इशू फिक्स हो जाएगा, तभी ये प्रॉब्लम अपने आप सॉर्ट आउट हो जाएगा। आप लोग इसमें कुछ भी नहीं कर सकते हो, कितना भी वीडियो सर्च कर लो, कहीं पर भी देख लो, आप लोग को इसका कहीं भी सोल्यूशन नहीं मिलेगा। लोग केवल यही बता रहे हैं कि आप मेमोरी क्लियर करो और अपडेट करो, ठीक है, यही बोल रहे हैं, इंस्टॉल इन फिर री इंस्टॉल करो, ठीक है। तो देखिए ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं होने वाला है, ठीक है। तो यही एग्जैक्ट इसका सोल्यूशन कुछ भी नहीं है कि आप लोग इसे डायरेक्ट सॉल्व कर सको। ये सारा ये जो प्रॉब्लम है इसे फिक्स करेंगे तो बैंक वाले ही फिक्स करेंगे। हो सकता है ये प्रॉब्लम आप लोग को एक दिन, दो दिन, तीन दिन तक देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। तो आप दूसरा जो प्लेटफॉर्म है गूगल पे प्लेटफॉर्म का यूज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में यहीं तक, हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नए सोल्यूशन के साथ, एग्जैक्ट और क्वालिटी वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय।